कर दोस्तों एडवांस लेंनिंग चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपको कुछ बताने वाला हूं कि आपकी अगर मशीनों में कुछ दिक्कत आ आपको दोस्तों जैसा कि मैं बता रहा था कि आपको पार्ट के बारे में यह होती है में रोड यह में रोड रती है यहां पर जो हमारी इसके पर कनेक्टिंग जुड़ी दोस्तों रिसक्यों पर हमारा चिम्टा लगता है जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैं दिखा देता हूं आपको देखे दोस्तों जब भी आपकी बारीक सिलाई आती है जितनी भी मैंने वीडियो बना चुका हूं उसके अंदर आपने सारा प्रत्न कर लिए हैं कि आप क्या क जाता है है ब चेटा बड़े से बड़े हमने लीवर ऊपर कर दिया दातफें सॉयद्ध hmd ल 21 इंसके बारी दिकत आरी तो यह देखिए यह जीम्टा है यह चेंज करने के बाद मैं जो बी जिसके लूज होगा इसके अंदर है यह लूज होगा तो आपकी बारिक सिला आए गया यह जैसे आप फुल यह इस तरह ay में देखिए के चुम्टकर को इस तरह करके देखें देख रहे है इस यह बॉहा इससा है तो जैसे यह इस तरह जाया गा तो थोड़ा कि यह ठाइट थोड़ा मला लूज होना चाहिए लेकिन अगर ज्यादा इसमें फ्लेय होगी तो आप चिंटा चेंज करें और यह जो केम होती है यह वाली दोस्तों अगर यह घिस जाएगी तो आप कितनी जतन कर लेजिए बड़े धागे आने वाले नहीं क्यों क्योंकि कई है दिखत आती है जब पौ्रानी मशेन हो जाती है करें तो पुरानी मशीन हो जाता है जिसके लिए हम को लट्टू निकालना पड़ेगा लिट्टू लगाने का मतलब ङुम्हार क्कुलेंगे इस कि खेद मिले आ और यह सीधा इसमें लाकर जकड जाता है इसके अंदर यह जकड जाता है तो इसे जगड़ने masa क्या होगा ये से पहचाहनगे ये टाइमिंग होता स्रिफ ये आ पुसलटन को जैसी लदांगे ये सके साथ जोड़ दीजिए और ये दिखिए यह इसकी connecting है यह connecting है मैं आपको दिखाना चाहूँआ देखी कैसे लगती है इस प्रकार से इसमें हम फिट कर देते हैं इस प्रकार से दोस्तों मेरे वीडियो को लोग बहुत इंतजार करते हैं नहीं हम इंतजार करते हैं आपकी वीडियो का अब यह देखिए दोस्तों हमने इसको यह इस तरह से इसमें भूमता है यह कि थोड़ा समान नए है इस वज़े से यह लगा दें दिखाता हमां देखिए इसका मूव्मेंट होता है यह जैसे जैसे मूव्मेंट करेगा यह क्या करेगा हमारे लगावाता है इस प्रकार से लगावाता है यह रीक्षा घुमय गट्टु यह गुओं है यह की लगावाता है यह गुपम इस के उपर यह मूइ इस संदर यह बोश वोज जाता है जने आपकी मशीन में आफार के डीजा फिल सके एलाए दोस्तों आते हैं तो इसमें देखिएगा कि अगर आगे की तरफ से आवाज आ रही तो आपको पकाई गट्टू चेंज करना है जब खड़ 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 आप शटल निकालिए थोड़े से आवाज मेसुथ हो रही है लेकिन शटल लगने के बाद क्या होगा कि अब गट्टू भी आपका आवाज करेगा घ्री जैसे यह गट्टू लगर आपका यह थोड़ा से प्षिछा हो जाएगा तो मशीन जो आवाज करना शुरू कर देगी आपकी तो आपका फर्ज बनता इसको चेंज करना चेंज करना जो है इसको हम घिसेंगे अगर यह तो चेक करते रहेंगे इस तरह प्रकार से इसमें आराम से चले जाए लेज़की तो नए पार्ट मेंने फिट करें और दूसरा दिखाना चाँगा दूसरा यह जो रोड है यह जो के इसके उपर यह जो पर यह लगावा हुआ चोटा ब्रेकिट लगा हुआ है दिखाना करने का काम होता है कि जैसे दात उपर आएंगे तो यह जो होगा यह अपने गट्टू में फसा हुआ होता है यह उनलों को जानकरी दे रहा हूं जो मशीन प्रोफेशने रिपेर करना सीख गए हैं और भी काम करना शुरू कर देखिए जिसमें यह जब यह ऐसे करगा तो यह गया कैसे सुरू हो जाता है जी अपनीचे तो आप आते ऊपर जांगेश रहिगे और को इसका काम यह होता है तो यह एक ऑपनीचे जोड़े यह जो दातों को आगे की तरफ धकेलना यह भी एक टाइमिंग होता है दोस्तों अब देखिए यह क्या करेगा जब यह इस तरह करेगा जिससे यह आगे गया तो वह जो इस जगे चुप ब्रैकेट लगा था यह मैं आपको बता रहा था यह वाला देखिए यह इसको निचे लेगा फिर यह पीछे गया फिर यह उपर लेगा फिर आगे लेगा फिर यह इसको निचे लेगा फिर हम पीछे करेंगे फिर आगे ऐसे करके यह यह चलती है मशीन ठीक है दोस्तों और यह जो लीवर होता है दोस्तों छोटा धगा बड़ा करने का लीवर आता है यह इस प्रकार से लगता है यहाँ पर यहाँ पर लगता है और इसको लगाने का तरीका दोस्तों मैं बताना चाहूंगा आपको इसको लगाने का तरीका यह है कि अब ही मैं आपको समझा देता ह ये जो बुश होगा ये हुअग ही बहुत छोटा उता गुम नों हो जाएक है यह देखिए यह स्कृू है कि एसको हम खोलका दिखाए fps फि स्कृू हम ने इसमें यहां पर धाद देना है और यह फिट करने के बाDon बाद उसको च्कस देना है और यह जो बुश है यहां पर हम इस प्रकार से लगा जो दोस्तों देखिए का अगर यहां पर आकर प्ले आती है ज्यादा तर प्ले घुरी है अगर कसा जा रहा है उसके बाद भी धीला पुट रहा तो यहां पर स्टार वाशर आते हैं छोटे-छोटे से इसमें आप दुकान पर ज लग जाएगा अभी देखिए अब यह जो है नया है दोस्तों इस प्रकार से इसको लगने में थोड़ी दिक्क्त आ लिए तो इसको क्या करेंगे हम यह वालन नया है तो इसको फिट करने के लिए क्या करना पड़ेगा इसको थोड़ा थोड़े तरफ से ग्रैंड करेंगे यहां से यहां से थोड़ा घिस दिया यहां से घिस दिया इसमें डाल लगन चेक करते रहेंगा जैसे इसमें जा नहीं रहा है तो दोस्तों आपको क्या करना है इसमें इसको घिस घिसके यहां से घिसना है फिर इसको हम इसमें फिट करते हैं या फिर आप फाइल लेकर इस क यह अब दो इस तरफ से एक बाट इस पोभ्यवि नहीं है , इस पॉन्य नहीं हने थे जाए मैं तो अब इस चला गया है तो थोड़ोड़ा घिसने कंदर तो ये अराम से प्रकार है और इसके बारे में बताना चाहूंगा यह चोछीज होती है यह आपका side panel होता है side cover होता है इसके अंदर ध्यान से ध्यान रखेगा थोड़ा यह देखिए यह जैसे spring है यह washer है यह washer है एक दोस्ते कट वाशर और आता है वह इसमें है नहीं सबसे ध्यान रखेगा जो काम सबसे सब्सक्राइब लगाएंगे वाशर यह उल्टा वाशर फिर इस spring के फिर भी ज्यादा टाइट होगा तो आपको इसको किस्टने के तरीका यह है इसको यहां से पकड़ना है इस प्रकार से और यहां से इसको खींज दे नहीं हों तो इस फोड़ी लंबी वह जाएगी जिसके करण क्या होगा आप इसके अंदर से इसको फिट करेंगे और का अराम से इसको है अंच Мих Julius । जैसे जी सबसेंगे वैस History Two P दोस्तों यह वाला किस करान होता है कहींगी होता नई तोड जाता है कि किस तुड है गयंगे तो यह किस काम आताए यह है तो से धागा को बराबर रखने मेंकिघ केелен हिलता तो उस दाकी वह को बरबर रखने के लिए अगर यह नहीं ýगा तो आप का दाके तूल सकता है वाला लिपंची के आल मैं आरा पाई आारी आ हराई है यह आरे हैं आका शायर धूर बुरी है लेकिन इसमें देखिये लूज है अब आप बुलेंगे आपने क्या क्या मैंने क्या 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 दोस्तों से बराबर एक बर डाल डाल के चेक करते रहें कि यह यह इस पता है तो दोस्तों यह क्या होगा हमारा अब दूसरा आपको बताता रहा है यह जो हम धागा वरते हैं इसके अंदर दीखिए इसकी रबड क्या है सूख चुकिए सबसे पहले आपको क्या करना है इस रबड को चेंज कर देना अगर आपकी गरीम धागा नहीं उसके बाद भी एक आता है इस तरह का एक आता है जहां स्कूरू होता है अगर धागा आप उपर आला स्कूरू ज्यादा कहसे देंगे तो यह चिपक जाएगा जाके और आपका धागा यह घूमेगा नहीं और मशीन भारी चलेगी ठीक है दोस्तों अब इसके अंदर क्या क स्लिप होना चुरू हो जाएगा और दोस्तों यह देखिए शटल है इसको साफ करना मैं बता चुका हूं किस प्रकार से साफ करते हैं और इसको जैसे टाइट चल रहा है इसके लगत आप सर्च करिएगा एडवांस लेर्निंग चैनल न्यू न्यू शटल एडजस्मेंट न और बाकि कोई क्यूरी होती है तो आप मेरे को कमेंट करिएगा और एक चीज और दाना जोंगो दोस्तों आपको जैसे यह होता है हमारी जो मशीन उतनी जैसे यह रोड आती है यह जरह 0 नंबर की इसके ऊपर आपको नंबर दिखाता हो आपको यह है स्टेंडर्ड साइज क कोई भी नंबर नहीं है फिर इसको उपर आधा इंच की आएगी फिर एक इंच की देश चीफिर दो इंच की दाइच के बाद आपकी मशीन नहीं होगा अब मालने जे आपकी जो रौड है इसके अंदर हमने डाली और यह क्या आपको यहां पर एसकर करके लिए ताना है और लंबी सी रोड को लेकर यहां लगना इस जिगे से यह जो बुश है यहां पर रखना है और बड़ी सी हतोरी से या किसी चीज से हम यहां पर मारेंगे जोर-जोर से एक हाथ दोस्तों ऐसे रखे न इस जिने को बोली यहां थोड़ा रख दे था कि यह तूटे नहीं इसको जो यहां से मारेंगे तो यह उपर से निकलेगा नया बुश आएगा तो यहां पर मारेंगे दीरे-दीरे ओल लगा दे चारत पर फिर दीरे ठोके जो भी समान लगाते हैं आप तेल लगाएगा रख दिए ताकि भुश्य में आपको वह चीज निकालने में दिक्कत ना है और दोस्तों यह जो ब्रेकेट कहलाता देखिए आप देख पा रहे हैं इसकी रोड में दिखाना चांगा आपको यह इसकी रोड है यह इस प्रकार से रहता है यह देखिए यह इस प्रकार से रहती है यह इस प्रकार से रहता है कई यहां देखлосьें इस नया आई गच्ट장 का κά brig आएगा तो आपको कैसे फिट करना है वहारे यहां पर यहां पर उसको अच्छी तरह और जब तक घिसने जब तक यह इसमें फिट नहीं हो जाती है। ठीक है फ्रेंट्स कि आपिंथ नहीं को मताओं जाएं कि दो यह मंपी है तो हमको इस को क्या करणा हैसे इसमें उसको घ्सना हीnda से सफना है इस को ऑसे ट्लाँ महतं हो अगर यह लो जाता है यह दोस्तों अगर यह मंक्ई लगाने के बाद भी न्या मंग्ई लगाने के बाद भिशाने प्ले रहती है यह प्ले रहती तो आपको समय गट्टू चेंज करते नहीं तो दोस्तों उम्मिद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिए का कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें ताकि घविश्य में इसी तरह नएने वीडियो लेकि आऊँगा तो नेक्स्ट वीडियो जो होगा आपका यह इसी का अंदर होगा कि आपको फुल फुटिंग मशीन के बारे में बताऊंगा और मेशीन इसलिए मैंने ताकि इसके पार्ट्स के जान करीब जिद्म आपको और नेक्स्ट वीडियो में फिर्म लेंगे तक के लिए धन्यवाइब